हेलो दोस्तों मैं सुझे इन प्रोग्रेस आपका स्वागत करता हमारी इस रिकॉड़ वीडियो टुटोडियल में जहां हम सीखते हैं कम्प्लीट टेटर अनेटक्स का कोर्स इसमें हम बात कर रहे हैं पैथन आज हम बात करेंगे पैथन के बारे में इसे पहले एक लासें पै करेंगे जैसे कि आप लोग यूज करते हैं मल्टिप्लाइड माइनस डिवाइड प्लस यह आप मैथमेटिकल ऑपरेटर इस्तमाल करते हैं लेकि पैथन में इसके अलावा भी कुछ चीज़ों होती है चले इंपे जिकर करते हैं सबसे पर एक पीडिया हम ओपन करते हैं जि है तो हम बात करते सबसे पहले आपका मैंतेमेटिक रिया इसको हमों बोलते हैं को मैंटिक आपके पास क्या है मुल्टिप्लाई है माइनस है फिर पर्सेंटबर व्यूला जाता है यह आपकावर होता है और यह आपका divide without decimal होता है यह आपके whole number बूल सकते हैं अब जिसे कि अगर हम एक बार मैं इसको theoretically बता जाता हूँ जिसे कि अगर आपने A आपका मालेज़े 4 है और B आपका मालेज़े 2 है तो अब आपका इसकी बात करें तो यह आपका plus कर देगा मतलब कि 4 plus 2 equal to 6 करेगा इसको normal minus करते हैं तो 4 minus 2 यह आपका 2 करेगा A अगर multiply करते हैं आपने लिया कि A multiply by B तो क्या हो जाएगा यह आपका 8 हो जाएगा उसके बाद अगर आपका divide करते हैं दिवाइड होगा लेकि modules क्या होता है A आपका sales for निगालता है तो चली इसी को हम VS code के अंदर में एक वर करके देखते हैं तो VS code मैं यहाँ open कर रखा है इसको मैं तरह सब बढ़ा कर लेता हूँ और मैं delete कर दिया अब यहाँ पर जैसे मैंने लिखा कि यहाँ पर हमली देते हैं A equal to 20 और B equal to हम माल लेते हैं यहाँ पर 10 और हम यहाँ पर C equal to A plus B करेंगे अगर इसको मैं print करता हूँ यह तो basic concept है क्योंकि इसका use आगे चलकी हम इसमें करेंगे अपर mathematical calculation बगर हमें करेंगे तो A plus B तो यहाँ पर हम कर देते हैं print out print out में C 30 तो आप देखेंगे अगर मैं run करता हूँ यहाँ आपको दीखेगा यहाँ पर दीखा है 30 result क्या है हमारा 30 result है लेकिन अगर मैं इसमें minus करता हूँ तो सुझाईशी बात है आपका 10 आएगा अगर मैं इसको multiply करता हूँ तो multiply करने पर आपका 200 आएगा divide करता हूँ तो आपका divide आएगा तू पंच जो आएगा लेकिन इसमें एक आती है आपकी बारे आती है percentage की a percentage b माने जिए a आपका 14 है और b आपका 5 है तो result c पे क्या आएगा जब ए इसमें आपको mode करते a mode b करेंगे तो result 4 आएगा measure score करें करने कर दिखाते हैं तो result आपको 4 आपको 4 आगे तो इस ने क्या किया आप 14 दखा और यहां पर 5 रखा और यहां आपके 2 से किया यहां पर 10 इसने यहां पर여्डोनित कर दिया ऑपाइए यहां ब्टोन पर किह बोलती है यह 4 है न यह percentage जो हम देते हैं तो यह आपका सेस्वर रिमाइंडर निकाल के दिखाया है उसके बाद अगर इसमें डबल बार मल्टिप्लाई करते हैं तो तीन स्क्वाइर करना है तो तीन स्क्वाइर और थू हमने आपके कर दिया यह डबल डबल स्टार के सांद बी कर दूगा तो आप देखेंगे कि इसका यह हनडर आए तो यहा देखिए अगर आपका ए कि हाँ डबल स्टार है इसके क्या हो जाता है यह आपका स्क्वाइर तो डबल स्क्वाइर है तो यह आपका square हो जाता है इसका इस्तमाल यहाँ पर होता है अब इसमें आता है आपका double slats जोसे मान लिजिए कि मैंने 10 को 2 से divide किया तो अगर normally divide लगाते हैं तो result यहाँ पिके आएगा आपका 5.0 आजा देखाए 5.0 आए अगर मान लिजिए 10 के जगह पे 14 होगा तो यह आपका 5 यहाँ पर 5 कर देता हूं यहाँ पर देखे 2.8 something result आना चाहिए 2.8 इसने क्या कि decimal कर दिया मतलब कि इसने यहाँ पे अगर मान लिजिए 14 है अगर 5 से divide हुआ तो यहाँ कटन पूट्टी और यहां पर 4 डॉट लगाया डॉट लगाने के बाद यहाँ पे 0 लगाया और और फिर 8 दिया और यहाँ पर 40 से तो नॉर्मल डिवाइड आप करते हैं लेकि इसी में मैं डबल डिवाइड करूंगा तो क्या होगा आप देखें कि रिजर्ट सिर्फ टू आएगा इसका रीजन क्या हुआ कि इसने जो किया प्रग्रामिंग इसे चौरा को फाइड से डिवाइड किया टू आया तो अगर होता थे फोर निकाल देता और यह नॉमल डिवाइडर सिस्टू है तो आएग डॉट लगा के फिर आगे कैल्कुलेशन नहीं करेगा यह आपका मैंसेन जारी है और के बस पड़ ses जakतो ऊ kwalinkो अब इसकी जदूरत कहां पड़ती है इसके वारे में हम बात कर लाते हैं तो कि तरह कि जो के स्वारीत का परफित परसेंटेज निगालना है ने दुख परसेंटेज तो मान लिबार्यजे कि हमारहेपास प्रोड़क्ट का लीज है profit percentage पता करना कि profit percentage कितना हुआ वा है तो कैसे कर तो आगर मानों की mathematics पर जाए to mathematics करता है कि cell minus 8 divide by by हुसक्रीप हाईगा उसको हां हंड़ेट से divide कर देंगे तो पर्षनबीज नहीं बला है तो यहां same method करते हैं कि सेल एस माइनस बी और फिर इसको डिवाइड बाई हम देते हैं बी अब पूरे परकिया को हम कर देते हैं कि यह हो रहे हैं कि यह दिए अज हमने प्रिंट कमांड तो दिया ही नहीं ताकि रिजल्ट पता चले प्रिंट कमांड के अंदर हमने पी दिया और देखें कि यह देखें 0.10 multiply by 100 नहीं हुआ है अब multiply by 100 पर दिया जाय तो यह आपका percentage दिखेगा इन नंबर और इसके साथ अब परसेंट का figure भी आज पर जिपते है किस तरह से और यह फ्लॉट है इस तरह नहीं होगा इसके लिए हम format का भी यूज कर सकते है आगे चलके तो format भी हम आपको बताएंगे फिलार इसका percentage अगली वीडियो में हम आपके साथ कुछ ऐसी mathematical calculations आपके साथ बात करेंगे थैंक यूज कुछ पर जो ऐसंगे